तुम चने कुकर में चड़ा कर मेरे पास आई थी तब रसोडे में कौन था हंजी तो आज इनको कौन नहीं जानता ये है ये ये श्राज मुखाटे अगर लोगडाउन का सबसे ज़्यादा फाइदा किसी को मिला है तो वो यही है यूट्यूब और सोशल मीडिया पर आजकल बहुत जादा वाइरल हो रहे हैं इनके एक यूनिक टैलेंट की वज़े से ये किसी भी डायलोग या स्पीच को म्यूजिक देकर सौंग बना देते हैं पेशे से ये अश्राज म्यूजिक कंपोजर, सिंगर और सौंग राइटर हैं ये काफी सारे म्यूजिक कंपोजर्स के साथ काम कर चुके हैं ये अश्राज सौंग राइटर तो है ही इसके साथ साथ इनकी आवाज बहुत जादा अच्छी है ये शिराज मुखाटेगा जन 28 नॉवंबर 1995 को और अंगाबाद महराश्टर में हुआ उन्होंने अपनी स्कूलिंग, हॉली क्रोस, इंग्लिश हाई स्कूल और अंगाबाद से ही की है इसके बाद इन्होंने Electronics and Telecommunication Engineering की सिंगट कॉलिज पूने से ते लिए मिलते हैं इनकी फैमली से, ये है इनके फादर भूशन राज मुखाटे जो की पेशे से एक सिंगर है और ये है इनकी मा वैशाली मुखाटे, ये इनकी सिस्टर जो की आर्किटेक्ट हैं कल्यानी मुखाटे ये श्राज मुखाटे बच्पन से ही म्यूजिक सीख रहे हैं और इनके म्यूजिक के प्रती काफे इंटरस्ट था यश्राज कहते हैं कि म्यूजिक उनकी रगों में दोड़ता है जब ये मातर चार साल के थे तब इन्होंने पहली बार स्टेज पर परफॉर्म किया था और ये स्कूल टाइम में स्टेज पर हमेशा परफॉर्म किया करते थे जैसा कि इनके पिताजी भी सिंगर हैं इसलिए इनके पैशन को सपोर्ट करते थे जबकि इनकी माँ चाहती थी कि वो पहले कॉलेज की पढ़ाई करे उसके बाद जो उमर जी आए वो करे अपनी मा की कहने पर ही इन्होंने इंजिनेरिंग की थी और इसके बाद इन्होंने अपना पूरा फोकस म्यूजिक पर दे दिया यूट्यूब पर चैनल बनाया था 2010 में और इन्हें 18 साल बाद तक भी कोई पैचान नहीं मिल पाई थी लेकिन अभी कुछ महिने पहले इनका एक वीडियो वाइरल हो गया जो इन्होंने टीवी सीरियल की किरदार कोकिला बैंजी के डायलोग को मिक्स करके सोंग बनाया था इस वीडियो के वाइरल होने के बाद यश्राज के सब्सक्राइबर और फॉलवर्स तेजी से बढ़ने लगे यश्राज कहते हैं कि उन्होंने ये सारी म्यूजिक स्किल्स यूटूब से सीखी हैं यश्राज कहते हैं कि इस वक्त इंटरनेट से बड़ा कोई गुरू नहीं है इन्होंने यूटूब से बहुत कुछ सीखा है और आगे भी सीखते रहेंगे इन्होंने पहले अपने YouTube चैनल पर cover songs upload किये थे लेकिन बाद में इन्होंने अपने content change कर लिया आपको बता दें यश्रा सिंगर होने के साथ साथ एक mimicry artist भी है और ये इर्फान खान की बहुत अच्छे mimicry करते है बात करें इनके relationship status की तो ये अभी single है यश्राज YouTube और इंटरनेट से जितना भी कमाते हैं वो अपने studio में ही लगा देते हैं ये है इनके studio की जलक यश्राज की height 5 feet 7 inch है और इनका body weight है 69 kg इनका favorite actor है रन्बीर कपूर और actress है जनिलियर डिसूजा यश्राज कहते हैं अगर वो singer या music composer नहीं होते तो भी वो engineer तो बिलकुल नहीं बन पाते तो ये थी कहानी यश्राज मुखाटे की उमीद है कि आपको बहुत पसंद आई होगी तो मिलते हैं अगली बार सब तक के लिए धन्यवाद